हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं अपठित अवबोधनम। आप सभी जानते हैं कि नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक दस नंबर का प्रश्न आता है। इस आसान पैराग्राफ को करते हैं। हम सबसे पहले हम इस पैराग्राफ को नहीं पढ़ेंगे, हम सबसे पहले देखेंगे प्रश्न। एक पदेन उत्तर, यानी कि एक पद में उत्तर दो। नदी केभ्यः निर्गत्य क्षेत्रेषु आगच्छति। नदी कहाँ से निकलकर खेतों में आती है? केभ्यः दिया हुआ है, इसके इसको या तो हिंदी करके करो या फिर पहले ये लाइन ढूंढ लो। देखो, अहम एका नदी अस्मि, अहम मैं एका एक नदी नदी अस्मि हूँ। पर्वतेभ्यः निर्गत्य क्षेत्रेषु आगच्छामि, पर्वतों से निकलकर क्षेत्रों में आती हूँ। आंसर समझ में आया? पर्वतेभ्यः स्त्रियः कान गृहीत्वा नद्याः तीरे आयान्ति। स्त्रियां क्या लेकर नदी के किनारे आती है? अहम एका नदी अस्मि, मैं एक नदी हूँ। पर्वतेभ्यः निर्गत्य क्षेत्रेषु आगच्छामि, पर्वतों से निकलकर खेतों में आती हूँ। तदा मम सलिलम, तब मेरा जल स्वच्छम शीतलम मधुरम च भवति, स्वच्छ शीतल और मीठा होता है। प्रपातः मम प्रथमावस्था अस्ति, प्रपात मेरी पहली अवस्था है। शनैः शनैः अहं सागरं प्रति गच्छामि, धीरे धीरे मैं सागर की तरफ जाती हूँ। मम बालुका युक्त तटेषु हरिता तरवा भवन्ति, मेरे बालुका युक्त तटों पर हरे हरे पेड़ होते हैं। तेषां वृक्षाणाम उपरि काका, उन वृक्षों के ऊपर कौवे, चटका चिड़िया, शुका तोते, कोकिला कोयल च और, और कोयले रहती है। स्त्रियां कलशान गृहीत्वा मम तीरम आयान्ति, स्त्रियां कलश लेकर मेरे किनारे आती है। ये नदी बात कर रही है तो ये मम आया नदी के लिए, तो क्या आंसर आना चाहिए? कलशान। एक चीज और ध्यान रखोगे बेटा, जिस विभक्ति में प्रश्न है उत्तर उसी विभक्ति में होना चाहिए। कान है तो कलशान। अगला प्रश्न देखेंगे, नद्याः प्रथमावस्था कहाँ? ये हमने अभी पढ़ा था, नद्या नदी की प्रथमावस्था क्या है? प्रपातः मम प्रथमावस्था अस्ति, तो नद्याः प्रथमावस्था प्रपातः, हमने एक शब्द में उत्तर देना है तो प्रपातः। कीदृशं जलं स्वास्थ्याय अहितकरं भवति, किस कैसा जल स्वास्थ्य के लिए अहितकर होता है? ये लाइन ढूंढोगे।
अब आगे हमने यहाँ तक पढ़ लिया, यहाँ तक तो नहीं आया था। कतिपय क्षणात् यापयित्वा वार्तालापं कृत्वा, कुछ क्षण बिताकर वार्तालाप करके जल से पात्रों को पूरयित्वा भरकर ताः इतः गच्छन्ति, वे सब इधर से जाती है। पक्षिणाम कलरवै, पक्षियों का कलरव, बालकानां क्रीड़ाभि, बालकों का खेलकूद, स्त्रीणाम वार्तालापै और स्त्रियों का वार्तालाप, मम तटा गुंजायमाना भवन्ति, मेरे तटों को गुंजायमान करता है। परम केचन जना, परंतु कुछ लोग अत्र आगत्य यहाँ आकर मनोरंजनम कुर्वन्ति, मनोरंजन करते हैं, खादन्ति खाते हैं, भोजनस्य अवशिष्टम च और बचे हुए भोजन को मम जले एव पातयन्ति, मेरे जल में ही गिरा देते हैं। एवं अवकरै मम जलम दूषितम भवति, इस प्रकार कूड़े से मेरा जल दूषित हो जाता है। दूषितम जलम स्वास्थ्याय अहितकरम अस्ति। क्या पूछा है? कैसा जल स्वास्थ्य के लिए अहितकर है? दूषितम जलम, तो क्या आएगा? दूषितम। पूर्ण वाक्य उत्तर। कीदृशम जलम स्वास्थ्याय अहितकरम, कैसा जल स्वास्थ्य के लिए अहितकर है? पूरी लाइन लिखोगे, दूषितम जलम स्वास्थ्याय अहितकरम अस्ति। केषां कलरवै तटाः गुंजायमाना भवन्ति, किनका कलरव तटों को गुंजायमान करता है? ये हमने देखा था। पक्षिणाम कलरवै तटाना, पक्षिणाम कलरवै तटाः गुंजायमाना भवन्ति, पक्षियों का कलरव तटों को गुंजायमान करता है। निर्दिष्टानुसार उत्तरम भाषिक कार्यम एक ही बात होती है। गुंजायमाना इति पदम कस्य विशेषणम अस्ति? गुंजायमाना किसका विशेषण है? गुंजायमाना शब्द ढूंढोगे पहले, ऐसे करते हैं, ये अच्छे से सिखा रही हूँ, तो गुंजायमाना ढूंढोगे पहले। गुंजायमाना कहाँ है इसमें? ये रहा गुंजायमाना। तटः गुंजायमाना, गुंजायमान क्या होते हैं? तट। तो ये किसका विशेषण है? तटा इति पदस्य। आयान्ति इति क्रियापदस्य कर्ता का। ऐसे नहीं कि हम इसमें से कोई भी लगा लेंगे अपनी मर्जी से, नहीं, हम ढूंढेंगे आयांति कहाँ है। आयांति ढूंढो जल्दी से। ये दिखा, स्त्रियां कलशान गृहीत्वा मम तीरम आयांति, स्त्रियां कलश लेकर मेरे किनारे पर आती है। कौन आता है? स्त्रियां। तो कर्ता कौन होना चाहिए? स्त्रियां। अवकरई इति पदे का विभक्ति प्रयुक्ता? अवकरई इस पद में कौन सी विभक्ति है? याद करो मैंने तुम्हें थर्ड worksheet में करवाया था बालक शब्द रूप, और बताया था बा, बालक की तरह सारे अकारांत शब्द चलते हैं, अकारांत पुल्लिंग। ये भी अकारांत पुल्लिंग है तो क्या होगा? तृतीया, बालकई, तृतीया का बहुवचन तृतीया। आगत्य इति पदे कः प्रत्यय?
आगत्य इसमें कौन सा प्रत्यय है? आ जमा गम जमा ल्यप, तो इसमें ल्यप प्रत्यय है। अस्य गद्यांशस्य उचितम शीर्षकम लिखत। इस इस गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है? क्या हो सकता है इसका? नदी, नदी के बारे में है ना, नदी कथा, नदी की आत्मकथा, नदी अपने बारे में बता रही है। तो फर्स्ट जो सबसे अच्छा शीर्षक होना चाहिए, नद्याः आत्मकथा। वैसे तो बेटा ये मैंने तुम्हें बहुत अच्छे से समझा दिया है, लेकिन पहले जब worksheet खोलोगे ना, worksheet तुम्हारे पास है, इसको खुद सॉल्व करोगे, उसके बाद समझोगे। और लास्ट में इसकी आंसर की दिखा रही हूँ, वो आंसर की देख लो। ये इसकी आंसर की है, इससे अपने आंसर्स को चेक करो। तो आज के लिए इतना ही।